अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज के lecture में हम स्टडी करेंगे कि Lenses कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं और किस तरह से इस्तेमाल हो रहे हैं। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter number 12, Geometrical Optics, topic number 12.11, Applications of Lenses। तो जी डियर स्टूडेंट्स, आपने डेली लाइफ में Lenses कहां कहां देखे हैं? नॉर्मली कुछ लोग ग्लासेस यूज करते हैं और इसके अलावा माइक्रोस्कोप्स के बारे में आपने सुना होगा, देखा भी होगा आपने, उनमें भी Lenses यूज होते हैं। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में भी लेंस यूज होता है, टेलीस्कोप में भी लेंस यूज होता है। इसके अलावा हमारे जो आंख है इसके अंदर भी एक लेंस मौजूद है। ये जो ब्लैक कलर की बॉल होती है, ठीक है, ये भी एक लेंस है। और इसके अलावा कैमराज में भी लेंस यूज किया जाता है और Slide Projectors में भी लेंस यूज किया जाता है। उसके अलावा फोटोग्राफर इनलार्ज में भी लेंस यूज किया जाता है। तो आज के lecture में हम तीन एप्लीकेशंस पढ़ेंगे जिनमें लेंस यूज किया जा रहा है और किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है, तो ये हम डिटेल से स्टडी करेंगे। So the first application is camera. Camera आप सबने देखा हुआ है जी। तो कैमरे का बेसिकली पर्पस क्या होता है? इससे हम पिक्चर ले सकते हैं, ठीक है, किसी भी किस्म की पिक्चर आप इससे ले सकते हैं। और अब अगर हम स्टडी करें सबसे पहले इसकी कंस्ट्रक्शन कि कैमरा जो है वो बेसिकली किस चीज से मिलकर बना होता है, तो आपने देखा होगा कि कैमरा जो है वो बेसिकली बॉक्स के अंदर होता है, लाइक एक प्लास्टिक का जो बॉडी होती है उसकी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ये एक लाइट प्रूफ बॉक्स है, ठीक है, जिसके अंदर कैमरा, जिसके अंदर सब Lenses मौजूद होते हैं। So it is a light proof box, ठीक है। अब इस लाइट प्रूफ बॉक्स के अंदर एक लेंस ये मौजूद है जो कि कौन सा है, ये कन्वेक्स लेंस। और कन्वेक्स लेंस को आप कन्वर्जिंग लेंस भी कह सकते हैं। So convex lens at front, ठीक है, क्योंकि फ्रंट साइड पर है लेंस, इसलिए हम कहेंगे कन्वेक्स लेंस जो है उसके फ्रंट पर होता है। जब आप कैमरा से देख रहे होते हैं तो बिल्कुल उसके जो सामने वाला लेंस होता है ये होता है कन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो ये फ्रंट पर होता है, that's why convex lens at front. अब ये जो पार्ट है ये बेसिकली होती है फिल्म, ये वो फिल्म होती है जिस पर इमेज बेसिकली बन रहा होता है। ओके, ये वो फिल्म है जिस पर इमेज बन रहा है। सो, हमारे पास एक थर्ड चीज आ गई, that is film, और हम कह सकते हैं कि film at back, back side पे फिल्म होती है। और अगर हम बात करें तो इस कन्वेक्स लेंस और फिल्म का जो डिस्टेंस है यहां से सारा, ये डिस्टेंस फिक्स्ड होता है, ठीक है। बेसिकली क्योंकि हम बात यहां पर कर रहे हैं पुराने कैमरे की जो पहले आया करता था। अब जो हम कैमराज यूज कर रहे हैं उसमें ये जो फिल्म होती है ये मूवेबल होती है, और किस कैम-, किसी कैमरा में लेंस जो है ये मूवेबल होता है, आप इसको मूव कर सकते हैं। आपने देखा होगा अक्सर हम कैमराज जब हम यूज कर रहे होते हैं तो हम आगे से उसका लेंस मूव कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हम लेंस मूव कर रहे होते हैं। अब किसी कैमरा में है तो लेंस मूव हो रहा होता है या उसकी बेसिकली पीछे जो फिल्म है ये मूव हो रही होती है। तो यहां हम बात ये करेंगे कि इसका जो लेंस और कन्वेक्स का आपस में जो डिस्टेंस है वो फिक्स है, क्योंकि यहां पर बुक में पुराने कैमरे को डिस्कस किया हुआ है, that's why वहां पे मेंशन है कि इसका जो डिस्टेंस है वो फिक्स्ड है। क्लियर? तो ये थी एक, अ, कैमरे की कंस्ट्रक्शन के कैमरा जो है वो किस चीज से बना होता है। कैमरा जो है एक लाइट प्रूफ बॉक्स होता है, उसके अंदर एक कन्वेक्स लेंस होता है, that is called converging lens, जो कि लाइट को कन्वर्ज करता है एक पॉइंट के ऊपर, और एंड पर एक फिल्म लगी होती है, ये फिल्म पर इमेज जो है वो डेवलप होता है। क्लियर? I hope आपको कंस्ट्रक्शन क्लियर हो गई है। अब हम स्टडी करते हैं कि इसमें से इमेज बनता कैसे है। तो पहले हम बात करते हैं ऑब्जेक्ट की, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, कि वो ऑब्जेक्ट जो आप, जिसको आपने कैप्चर करना है उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या होनी चाहिए। ऑब्वियसली आपने ये भी देखा होगा कि जब आप कैमरे से कभी कुछ कैप्चर कर रहे हो और एक चीज बिल्कुल कैमरे के सामने आ जाए, बिल्कुल, अ, नजदीक आ जाए, तो कैमरा उसको कैप्चर नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि अब वो चीज जो है वो फोकल पॉइंट के ही अंदर आ गई है, और जो चीज फोकल पॉइंट के अंदर आ जाए कैमरा उसको ज्यादा कैप्चर नहीं कर सकता। ठीक है, तो पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट बहुत, बहुत मैटर करता है कि आपका जो ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन बेसिकली क्या है। ठीक है, तो क्योंकि बुक में भी यहाँ पे मेंशन किया गया है कि ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है वो बियॉन्ड टू एफ होनी चाहिए। बियॉन्ड टू एफ मींस हर लेंस का एक फोकल पॉइंट होता है। Let's suppose कि इसका एक फोकल पॉइंट जो है वो यहां पर है। एक और फोकल पॉइंट अगर हम बात करें इसकी, that is to F, तो वो यहां पर होगा। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट की जो प्लेसमेंट है वो बियॉन्ड टू एफ होनी चाहिए। That's mean कि वो टू एफ के भी बाद आपका ऑब्जेक्ट जो है वो प्लेस्ड हो।
Object is placed beyond 2F, ठीक है, आपका जो ऑब्जेक्ट है वो 2F से भी आगे होना चाहिए। हमने प्रीवियस lecture में डिस्कस किया था कि जब भी आपका ऑब्जेक्ट 2F से आगे होता है तो आपका इमेज जो है वो कहां बनता है, F और 2F के दरमियान में बनता है। तो अब आप ये देख सकते हैं कि आपका अगर ऑब्जेक्ट जो है वो 2F से भी बियॉन्ड हो तो आपका इमेज यहां पर कहां डेवलप हो रहा है, F और 2F के दरमियान में डेवलप हो रहा है, ठीक है। सो that's mean कि इस केस में भी हमारा जो इमेज जो डेवलप होगा वो F और 2F के दरमियान में होगा। अब वो किस तरह से होगा, अगर हम एक रे डायग्राम ड्रॉ करें जो कि फर्स्ट रे जो है वो बिल्कुल इसके पैरेलल जाती है, ठीक है, और वो पैरेलल रे जाके जैसे ही वो स्ट्राइक होती है और वो स्ट्राइक होके वो थोड़ी सी बेंड हो जाती है और वो बेंड होके इस तरह से जाके वो फॉल कहाँ करेगी, वो उस फिल्म के ऊपर फॉल करेगी। सेकेंड रे की अगर हम बात करें, सेकेंड रे जो कि इसके बिल्कुल सेंटर से पास करती है और वो बगैर डेविएटेड वो भी जाके फिल्म के ऊपर जाके वो मिल जाती है, ठीक है। और अगर हम थर्ड रे की बात करें तो थर्ड रे जो है वो प्रिंसिपल फोकस से पास होके इस लेंस से जाके स्ट्राइक करती है एंड अगेन बेंड होके वो भी इनके साथ जाकर मिल जाती है। तो जहां पर ये सब रेज आपस में मीट कर रही होती हैं वहां पर आपका इमेज जो है वो डेवलप हो जाता है। अब आप ये देख सकते हैं कि ये थ्री रेज आ रही हैं और ये आकर जब फिल्म के ऊपर मीट कर रही हैं तो वहां पर आपका इमेज डेवलप हो जाएगा। क्लियर? ठीक है। अब हम अगर बात करें कि पोजीशन ऑफ इमेज, तो पोजीशन ऑफ इमेज कहां है? So image is develop on film, ठीक है। इमेज कहां डेवलप होगा आपका? फिल्म में डेवलप होगा and between F and 2F, ठीक है, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट जो है वो 2F से पहले था तो आपका जो इमेज है वो F और 2F के दरमियान में बन जाएगा। क्लियर? अब हम बात करते हैं इमेज की नेचर की, कि इमेज तो डेवलप हो गया, अब उस इमेज की नेचर क्या है, वो इमेज किस तरह का है, रियल है, इन्वर्टेड है, इरेक्ट है। सो नेचर ऑफ इमेज, अब चूंकि आप ये देख सकते हैं कि ये जो असल लाइट की जो रेज हैं वो बेंड होकर आ रही हैं और वही रेज जो है वो इमेज बना रही हैं, तो हम कह सकते हैं कि इमेज जो है वो रियल है। ओके, और इसके अलावा ऑब्जेक्ट जो है अगर वो इस तरह से है तो आपका इमेज जो है वो यहां पर इस तरह डेवलप हो रहा है, that's mean inverted image develop हो रहा है। सो इन्वर्टेड, ओके, और साथ इमेज जो है वो थोड़ा सा डिमिनिश होगा, ठीक है, इमेज आपका थोड़ा सा डिमिनिश होगा, मीन थोड़ा सा मध्यम होगा, ठीक है। I hope आपको ये सारा फिनोमिना समझ आ गया होगा कि Camera जो है उसमें, अ, किस तरह से हम लेंस यूज कर रहे हैं और एक कन्वेक्स लेंस को यूज करते हुए आपका इमेज जो है वो डेवलप किया जाता है। क्लियर? अब हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड पर एक और एप्लीकेशन को स्टडी करने के लिए। So the second application is slide projector. Slide projector आपने देखे होंगे, नॉर्मली Schools में भी इस्तेमाल किए जाते हैं, ऑफिसेज में भी इस्तेमाल किए जाते हैं, जिस पर आप अपनी प्रेजेंटेशन जो हैं वो एक Projector के ऊपर, एक बड़ी स्क्रीन के ऊपर आप डिस्प्ले कर सकते हैं। अब हम बात ये करेंगे कि इस Slide Projector में लेंस का इस्तेमाल किस तरह से है, ठीक है। आपकी, अ, जो स्क्रीन है, जो आपका डिस्प्ले है वो बड़ा, अ, लार्ज डिस्प्ले किस तरह से बनाया जाता है, तो अब हम ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन, कि Slide Projector जो है वो बेसिकली किस तरह से बना होता है। सो, इसमें एक, इसमें एक कनकेव मिरर यूज किया गया है। इसके बाद इस जगह सेंटर में यहां पर एक लाइट सोर्स मौजूद होता है, ठीक है। मैं इस एरो को रेज कर रहा हूं, तो ये जो पॉइंट है बेसिकली क्या है, ये लाइट सोर्स है। इसकी बात करें तो इन दो लेंस को कहा जाता है कंडेंसर Lenses, कंडेंसर Lenses. और ये बेसिकली आपकी वो स्लाइड है जिसको आपने जूम करके डिस्प्ले, एक लार्ज डिस्प्ले करना है, तो ये वो स्लाइड है आपकी। और लास्ट में यहां पर ये कन्वेक्स लेंस है, और कन्वेक्स लेंस को हम क्या कहते हैं, कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं। और लास्ट में सबसे एंड पे जो है वो आपके पास एक स्क्रीन लगी हुई है जिस पर आपने अपना जो स्लाइड है वो डिस्प्ले करवानी है।
अब इसमें लेंस कहां कहां यूज हो रहा है? एक ये कंडेंसर लेंसेज यूज हो रहे हैं, और अगर आप इस कंडेंसर लेंसेज को देखें तो इनकी एक साइड प्लेन है और एक साइड जो है तो वो कर्व्ड है। सो इस लेंस को हमने कहा था ये प्लानो कन्वेक्स लेंस है। एक साइड प्लेन है तो इसलिए हम इसे कहते हैं प्लानो, प्लानो कन्वेक्स लेंस। और अगर आप यहां पर देखें तो ये दोनों साइड ही बेंड है, तो ये भी कन्वेक्स लेंस है। लेकिन अगर हम इसकी फर्दर डिटेल टाइप में चले जाएं तो ये डबल कन्वेक्स लेंस है। ओके, सो ये थी इसकी कंस्ट्रक्शन कि इन सब चीजों से मिलकर ये Slide Projector जो है ये बना होता है। और अब अगर हम इसकी वर्किंग्स देखें तो इसमें जो आपकी लाइट सोर्स है ये एक लाइट एजेक्ट कर रहा होता है, और वो लाइट ऑब्वियसली उनके सेंटर में है तो वो लाइट हर जगह इस तरह से फैल जाती है। अब पहले हम डिस्कस करते हैं कि कनकेव मिरर का फंक्शन क्या है। कनकेव मिरर बेसिकली यहां पे इसलिए लगाया जाता है क्योंकि कनकेव मिरर अगर लाइट इस तरफ आएगी भी सही तो वो लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट बैक होकर दोबारा से इन लेंस की तरफ चली जाएगी। ठीक है, अगर वो यहां पर आके स्ट्राइक करती भी है तो यही लाइट रिफ्लेक्ट बैक होकर और ये भी दोबारा लेंस की तरफ चली जाएगी। इस तरह से आपकी कोई भी जो लाइट है वो डेविएट नहीं होगी, वो आपकी जाया नहीं होगी, वेस्ट नहीं होगी, वो दोबारा से वापस उन लेंस की तरफ आ जाएगी। ठीक है, सेम ऐसे ऊपर से भी ये लाइट जो है दोबारा से लेंस की तरफ आ जाएगी। ओके, अब कंडेंसर लेंसेज का फंक्शन क्या है? अब अगर हम यहां पर देखें तो ये लाइट जो है ये कुछ इस तरफ को जा रही है ऐसे। कंडेंसर लेंस करता क्या है, वो सब रेज को कन्वर्ज करके पैरेलल रेज में ले आता है। सब रेज को कन्वर्ज करके पैरेलल रेज में ले आता है। ठीक है, सो यहां पर हम ये देख सकते हैं कि आपकी जो रेज हैं अब वो कन्वर्ज हो गई हैं और वो एक पैरेलल रेज बन गई हैं। ओके, अब ये रेज जाके स्ट्राइक कर रही हैं किसके साथ? स्लाइड के साथ। स्लाइड पे आपका जो भी चीज है जिसको आपने डिस्प्ले करवाना है, ये रेज उस चीज को आगे लेकर जाएंगे और आगे जाके ये स्ट्राइक करेंगे कन्वेक्स लेंस के साथ। अब कन्वेक्स लेंस जो है वो चूंकि कन्वर्जिंग लेंस होता है तो ये रे को कन्वर्ज करेगा और रे कन्वर्ज होके इस तरह स्क्रीन के ऊपर फॉल करेगी। सिमिलरली इस साइड से भी रे कन्वर्ज होके और स्क्रीन के ऊपर फॉल करेगी। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर ये एक लार्ज इमेज डेवलप हो गया है। ठीक है, लार्ज डिस्प्ले आपको नजर आ रहा है। सो, ये थी इसकी वर्किंग। अब अगर हम यहां बात करें कि इस स्लाइड की पोजीशन क्या है, इस स्लाइड को हमने कहां पर प्लेस करना है, तो हम बात करते हैं हमारी पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट की। पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, यहां पर जो ऑब्जेक्ट है वो बेसिकली वो स्लाइड है जिसको आपने डिस्प्ले करवाना है उस स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है it is always Object is placed between F and 2F। तो ऑब्जेक्ट जो है वो कहां प्लेस किया जाएगा? हमेशा F और 2F के दरमियान में प्लेस किया जाएगा। तो अब अगर हम प्रीवियस लेक्चर में से एक डायग्राम डिस्कस करें तो इसमें आपकी देख सकते हैं जब भी आपका ऑब्जेक्ट F और 2F के दरमियान में प्लेस होगा तो हमारा इमेज कहां पर डेवलप होता है? वो 2F के भी बाद इमेज डेवलप होता है। It is develop beyond then 2F। Okay, so यहां से हमें ये चीज क्लियर हो गई, अगर आपका ऑब्जेक्ट F और 2F के दरमियान में होगा तो आपका इमेज कहां डेवलप होगा? 2F से भी बाहर, ठीक है, 2F से भी आगे जाकर इमेज आपका डेवलप हो जाएगा, ठीक है। सो we can say, अगर हम बात करें कि पोजीशन ऑफ इमेज, तो इमेज कहां डेवलप हो रहा है? Image is develop beyond 2F। Okay, next, अब हम बात करते हैं इमेज की नेचर की। इमेज तो डेवलप हो गया, अब वो इमेज किस तरह का है? इमेज आपका रियल है, इन्वर्टेड है, इरेक्ट है। So the nature of image, तो अब चूंकि आप देख सकते हैं कि इमेज जो है वो असल लाइट की रेस फॉल कर, कर रही हैं और वो इमेज डेवलप कर रही हैं, सो हम कह सकते हैं कि आपका जो इमेज है वो रियल है। ओके, और इमेज आपका इस केस में जब डेवलप होता है वो बियॉन्ड 2F बन रहा है और वो इन्वर्टेड बन रहा है। ओके, इन्वर्टेड मतलब कि उल्टा बन रहा है। तो अब ऐसा तो नहीं पॉसिबल कि हमें डिस्प्ले जो है वो हमारा अगर वो इन्वर्टेड होगा तो हम बैठ के देख सकते हैं, हम नहीं देख सकते उसको, ऑब्वियसली डिस्प्ले पूरा उलट, उलट हो जाएगा तो आप उसको नहीं समझ सकते। तो इस केस में हम करेंगे क्या कि हम जो अपनी स्लाइड है उसको हम उल्टी रख देंगे, ठीक है। हम स्लाइड जो है उसकी पोजीशन में यहां पर ऐड कर देता हूं, आपकी जो स्लाइड है वो अप साइड डाउन होगी, ठीक है। आपकी स्लाइड की अप साइड जब डाउन होगी तो आपका जो डिस्प्ले है वो बिल्कुल सीधा आएगा। जब आपका डिस्प्ले बिल्कुल सीधा आएगा तो इजीली जो है हम उसको देख सकते हैं। ओके, सो Image is inverted, लेकिन इन्वर्टेड नहीं बनेगी। क्यों नहीं बनेगी? क्योंकि हम इसको ही इन्वर्ट कर रहे हैं, हम इसकी जो अपसाइड है वो हम डाउन कर रहे हैं, उसकी वजह से आपका इमेज जो है वो इजीली डेवलप हो जाएगा। सो the next is कि इमेज आपका लार्ज भी हो गया, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि इमेज जो है वो हमारा काफी लार्ज होगा, जो आपका डिस्प्ले है वो काफी लार्ज हो रहा है। So these are the nature of images कि इमेज आपका रियल होगा, इन्वर्टेड बनेगा और लार्ज बनेगा। क्लियर? I hope आपको Slide Projector का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि ये किस तरह से इसमें लेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है और किस तरह से हम लाइट रेस को फॉल करवा के अपनी स्लाइड को एक लार्ज डिस्प्ले में लेकर आ रहे हैं और जिसको हम इजीली देख सकते हैं। So move to the next application, and the next application is photograph enlarger. Photograph enlarger means के जो तस्वीर को बड़ा करके प्रिंट आउट करता है या तस्वीर को बड़ा करके दिखाता है, ठीक है, that is called photograph enlarge. अब अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन पहले हम डिस्कस करें तो इसकी कंस्ट्रक्शन में भी यहां पर स्टार्ट में एक लाइट सोर्स प्लेस कर दिया जाता है, और अगर आप यहां पर देखें जो कि हम लास्ट बोर्ड पर डिस्कस कर चुके थे कि ये क्या होता है, आपका कंडेंसर लेंसेज होते हैं, तो ये हमारे कंडेंसर लेंसेज हैं। And again it is a convex lens, और कन्वेक्स लेंस का पर्पस क्या होता है कि ये कन्वर्ज कर रहा होता है, ठीक है। और अगर हम लास्ट ये डिस्कस करें तो ये होती है आपकी photographic film, photographic film, okay. अब इसका, इसकी वर्किंग बिल्कुल सेम एज इट इज ऐसे ही है जैसे हमने लास्ट बोर्ड पर डिस्कस किया था Slide Projector के बारे में, कि बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी ये लाइट सोर्स जो है ये लाइट एमिट करेगा और लाइट जो है वो इस तरह से जाके फॉल करेंगी इन लेंसेज के ऊपर, कंडेंसर लेंसेज के ऊपर। अब क्योंकि आप देख सकते हैं कि लाइट की डायरेक्शन जो है वो कुछ इस तरफ को जा रही है, लेकिन ये लेंस क्या करेंगे, ये लेंस उसको कन्वर्ज करके पैरेलल रेज में कन्वर्ट कर देंगे। ओके, ये लेंस उसको कन्वर्ज करके पैरेलल रेज में कन्वर्ट कर देंगे। अब इस सेंटर में इस जगह पर हम वो फिल्म प्लेस करेंगे, और ये फिल्म क्या है, ये फिल्म बेसिकली वो पिक्चर है जिसको आपने इनलार्ज करवाना है, ठीक है। ये वो पिक्चर होगी जिसको आप एक लार्ज साइज में कन्वर्ट करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये वो फिल्म हम यहाँ पर प्लेस करेंगे और अब ये रेज दोबारा से जाके स्ट्राइक करेंगी उस फिल्म के ऊपर और यहाँ से वो इमेज लेकर अगेन स्ट्राइक करेंगे लेंस के ऊपर, जिस तरह से हमने लास्ट डिस्कस किया। और लेंस का फंक्शन होता है कन्वेक्स लेंस का कि वो लाइट को, रेज को कन्वर्ज कर देता है, तो ये कन्वर्ज करेगा और लाइट आपकी इस तरह से फिल्म के ऊपर जो है वो फॉल हो जाएगी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको सही तरह से, अ, डिस्प्ले नहीं करवा सका। अब हम बात करते हैं पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट की।
कि हमने उस ऑब्जेक्ट को कहां पर प्लेस करना है। सो पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट, तो इस केस में भी बिल्कुल वैसे ही हम ऑब्जेक्ट को कहां प्लेस करेंगे? Object is placed between F and 2F। ठीक है, ऑब्जेक्ट को कहां प्लेस किया जा रहा है? F और 2F के दरमियान में प्लेस किया जा रहा है। अब हम अगर एक लास्ट रे डायग्राम डिस्कस करें, जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब ये ऑब्जेक्ट अगर आपका F और 2F के दरमियान में प्लेस होगा तो आपका इमेज कहां डेवलप होगा? बियॉन्ड 2F। आपका इमेज जो है वो 2F के भी बाद डेवलप हो रहा है और उसका साइज अगर आप देखें तो ये भी काफी लार्ज है। ठीक है, सो हम कह सकते हैं कि आपका इमेज जो है वो कहां डेवलप होगा? Position of image, image is developed beyond 2F। ठीक है, इमेज जो है वो आपका 2F के भी बाद जाकर डेवलप होगा। क्लियर? अब हम बात करें कि इमेज की नेचर क्या होगी। इमेज 2F के बाद तो डेवलप हो गया, अब उस इमेज की नेचर क्या होगी? मींस के इमेज रियल होगा, इन्वर्टेड होगा, इरेक्ट होगा, ठीक है, किस तरह का होगा? तो हम नेचर अगर डिस्कस करें, सो, क्योंकि असल लाइट की रेज जाकर इमेज बना रही हैं, तो हम कह सकते हैं कि आपका इमेज आपका रियल होगा और इमेज इस केस में इन्वर्टेड होता है, जैसा कि हम डिस्कस कर चुके थे, और आपका इमेज जो है वो इनलार्ज हो जाएगा। ओके, सो आपका इमेज जो है वो इनलार्ज हो जाएगा। अब अक्सर आप कंफ्यूज हो रहे होते हैं कि हम तो एक फोटो को ही इनलार्ज कर रहे हैं, मींस हम एक इमेज को ही इनलार्ज कर रहे हैं, तो नो डाउट हम एक इमेज को ही इनलार्ज कर रहे हैं, लेकिन इमेज यहां पर आपका क्या है? ऑब्जेक्ट है। वो ऑब्जेक्ट एक इमेज डेवलप करवाएगा जो कि साइज में काफी लार्ज होगा, तो that's why we called it image, और इसको हम यहां पर कहेंगे ये क्या है? ऑब्जेक्ट। क्लियर? आई होप आपको ये तीनों एप्लीकेशंस समझ आ गई होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।